2 सितंबर 2021 को सिधार शुकला की दिल का दौरा पढ़ने की वज़े से मौत हो गई इस खबर को सुनने के बाद हर कोई इस्तब्द रह गया इसके बाद अभी नेता की कई तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्ण पर साजा किये गए सिधार शुकला की मौत के बाद TV अक्ट्रस काम्या पञजाबी ने e-times TV के साथ इस बारे में बात की अक्ट्रिस ने बताया कि उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्ण पर कुछ भी पोस्ट नहीं करने का फैसला क्यों किया एक्ट्रिस ने बताया कि वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्ण पर दिवंगत अभीनेता के साथ साजा किये गए बॉंड को दिखाने में विश्वास नहीं करती है काम्या पंजाबी ने कहा मैं सिधार्त के बहुत करीबी थी हमने बहुत सारी बाटियां की है बाकी एक्टर्स की तरफ मैंने इस्टाग्राम पर ये नहीं दिखाया कि हम कितने क्लोस थे या हमने लास्ट कब बात की थी जब सब खतम हुआ मैं उनके घर गई लेकिन मैंने उनकी मा के साथ अपनी बातची सोशल मीडिया पर पोस्ट नहीं की काम्या पंजाबी का कहना है कि जिसने अभी तक अपनी मृत्यू की इच्छा पूरी नहीं की है अगर वो उससे नहीं मिली होती तो उससे उसकी आसमाइक मृत्यू का दुख नहीं होता काम्या ने कहा मुझे कहीं न कहीं ऐसा लगता है कि क्यूं हुई वो दोस्ती अगर नहीं होता तो इतना दुख और इतनी तकलीफ नहीं होती आज उनके आस्माइक और दुर्भाग्यपूर निधन ने मुझे इतनी चोट पहुँचाई है कि मैं अभी तक सदमे से उबर नहीं पाई हूँ मैं अभी भी यकीन नहीं कर पा रही हूँ कि वो यहां नहीं है मुझे अभी भी लगता है वो कभी भी फोन करेगा और हम खंटो बात करेंगे एंटर्टेन्मेंट दुनिया की हर खबर को पाने के लिए जुड़े रहे हमारे चानल के साथ